दोस्तो अगर आपके पास कोई दुकान है आप उसमें समान रखते हो उसे बेचते हो या आपके पास कोई फैक्टरी है आप उसे चलाते हो या आप किसी बजार में तह बजारी करते हो ऐसे कई सारी चीजे आपको करने के लिए आपके पास उनके चलाने का लाइसेंस होना चा तो अगर आप इन सब्सिरों से बचना चाहते हो तो आप तुरंत अपना MCD का लाइसेस बनवा लो अगर आपना भी तक नहीं बनवाया है अब आपको अपना MCD का लाइसेस बनवाने के लिए किसी भी MCD ओफिस जाने की जुरुवत नहीं होती है आप जस्ट ओनलाइन अपने mobile phone या computer की मदद से apply करके अपना MCD का license हाथवाद बना सकते हो तो कैसे आपको online apply करना है कैसे आपको फारं बरना है यह सारा process मैंने आगे computer screen पर करके दिखाया है तो वीडियो को बिना skip करें पूरा देखना ताक कि आपको सारा process अच्छे से समझाए तो वीडियो को उके सो मैं डिस्क्रिप्शन बोक्स में इस वेबसाइट का लिंक दे दूँगा आप उस पर क्लिक करके डारेक्ट इस वेबसाइट पर आ जाओगे वेबसाइट पर आने के बाद यहां पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा यहां पर आपको टॉप राइट कौणर पर दिखरा होगा ओनलाइन सर्विसिस इस वाल अप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद यहां पर आपको तीन चीज़े पूछी जाएँगी इन तीनों में से आपको किसी एक को सेलेक्ट कर लेना है अगर आपको अपना zone पता है कि आपका area किस zone में आता है तो आप अपना zone select करोगे otherwise आप अपने ward या कलोनी में जाके अपना area का नाम select करोगे और automatic आपका zone आ जाएगा तो यहाँ पर देखो ward के अंदर काफी सारे area है जो भी area में आप रहते हैं वो select कर लेना तो zone automatic select कर लेगा otherwise आप कलोनी में जाओगे तो देखो यहाँ पर आपको हर एक area के आगे उसका zone भी लिखावा mention मिल जाएगा तो ऐसे करके आप अपना zone select कर लोगे तो मुझे zone पता है तो मैं zone select करके search वाल option पे click कर लोगा search पे click करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे online services इस वाल option पे click कर लेना है click करने के बाद यहाँ पर आपको website कुछ इस तरीके से दिखेगी यहाँ पे आपके option मिल रहा होगा line sensing इस वाल option पे आपको click कर लेना है licensing पे click करने के बाद यहाँ पे काफी सारे options आजाएंगे तो जिस भी चीज का आप license नया बनाना चाहते हो वो option आपको select करना है तो हम यहाँ पे general trade वाला बना रहे हैं तो मैं यहाँ पे general trade वाले को select कर लूँगा ओके अब आपको यहाँ पे अपना mobile number register करना है तो register करने के लिए आप new user click here for sign up इस option पे click करोगे उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा form आएगा जहाँ पे आपको अपनी basic detail फिल करनी है उसको फिल करके आपका number register हो जाएगा अगर आपने already register किया हुआ तो आप सिधा login कर लोगे तो मैंने already register करा हुआ है तो मैं यहाँ पे सिधा mobile number डालूँगा उसके बाद generate OTP पे click करूँगा उसके बाद जो मेरा mobile number पे OTP गया है वो यहाँ पे फिल करके login पे click कर दूँगा so login करने के बाद यहाँ पे आपको general trade license इस वाले option पे click कर लेना है click करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे scroll down करना है scroll down करने के बाद यहाँ पे दो option आएंगे यहाँ पे हमें apply new GT license इस पे click कर देना है renewal कैसे करते है इसके उपर भी मैंने already वीडियो बनाया है तो उसका link भी description में डाल दूँगा आप वहाँ पे जाके check कर देना तो यहाँ पे click करने के बाद सबसे पहले हमसे applicant details पूछी जाएगी जहाँ पे हमें applicant का नाम father या husband name उनकी date of birth और उनका एक photograph upload करना है उसके बाद यहाँ पे address फिल करना है और उनका email ID और mobile number डालना है तो एक कुछ basic सी detail है applicant की वो हमें यहाँ पे फिल करनी है applicant मतलब जो उस shop का owner है या factory को मैं फटा फट से detail फिल कर लेता हूँ उक्सों मैंने यहाँ पे साई details फिल कर लिया है अब नीचे scroll down करते है scroll down करने के बाद यहाँ पे हमें देखो पूछा गया classification of trade तो हम यहाँ पे जो समान बेच रहे हैं जिस चीज़ की trading कर रहे हैं किस जगा पे कर रहे हैं वो कौन सी category में आता हमें यह बताना है तो सबसे पहले trade premises में पूछा गया है कि आपका जो shop है वो किस area में वाता है या कैसी जगा पे है जैसे commercial areas है या फिर DSIDC है या फिर आपका local commercial है जो भी है एक्स wizard या आपको अपने according फिल करना है फिर आपको next पूछा trade description इसके इंदर आपको बताना है कि आप किस चीज़ की trading करें आप कौन सा समान बेच रहे हो तो यहाँ पर भी आपको अपने according समान select कर लेना है और आपको यहाँ पर अपने category फेल कर देनी है तो यहाँ पर classification of trade बर दिया उसके बार next हम से पूछा जाएगा trade premises details यहाँ पर सबसे पहले हमें यूपिक नंबर डालना है यूपिक में वो address आजाएगा जो आपने अपना यूपिक नंबर बनाते टाइम डाला होगा फिर आपको यहाँ पर floor select करना है किस floor पर आपकी shop है अगर आपके पास एक से ज्यादा floor है तो आप यहाँ पर add पर click करके दूसरा floor fill कर लोगे फिर next हम से पूछा used area and square meter तो जितना area आपकी shop का है square meter में आपको वो fill करना है उसके बाद ownership type डालना है वो भी आप अपने coding select करोगे फिर उसके बाद structure protected का पूछा गया यह भी अपने coding yes and no करोगे property tax paid है यानि यह भी आपको अपने coding yes and no करना है conversion charges का भी आपको अपने coding yes and no कर लेना है तो यहाँ पर यह वाला column complete हो गया अब हम चलते next नीचे scroll down करेंगे तो नीचे scroll down करने के बाद यहाँ पर हमसे address of unit पूछा गया है यानि कि आपको अपनी shop का address fill करना है यहाँ पर तो यह address of unit fill कर लिया है अब नीचे scroll down करते हैं scroll down करने के बाद यहाँ पर हमसे पूछा जाएगा establishment details तो यहाँ पर सबसे पहले name of unit oblique establishment में आपको अपनी shop का नाम fill करना है जो भी आपको shop का नाम है उसके बाद year of establishment में आपको जब से आपने अपनी shop open करिये वो fill कर देना है GST number और pen card यह optional है अगर आप fill करना चाहो तो कर सकते हो otherwise आप इसे खाली भी छोड़ सकते हो तो आपने establishment details fill कर लिया है उसके बाद next यहाँ पर license validity पूछी गई है तो यहाँ पर आप अपने coding जितने भी साल के लिए आप अपना license बनाना चाहते हो वो select कर सकते हो तो यह भी अपने coding कर लेना next अब type of constitution पूछा गया है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले type of constitution में select करना है कि क्या चीज़ है पार्टनर्शिप है या प्रोपरेटर्शिप है यह भी अपने coding select करोगे आप फिर उसके बार relationship of applicant with company यानि कि क्या relation है applicant का तो यह भी आपको अपने coding select करना है अगर partners हैं और एक से ज़ादा तो यहाँ पर आप उनके नाम डालके add भी कर सकते हो तो अब नीचे scroll down करते हैं scroll down करने के बाद यहाँ पर हमें सबसे पहले ID proof upload करना है applicant का उसके बाद next column में आपको photograph upload करना है आपके shop की जिसमें कि आपको एक front की photo कहीचनी है अपनी shop की उसके बाद एक अंदर से photo कहीचनी है जहाँ पर आप जो समान trade कर रहे हो वो चीज़े आए उसमें तो आपको एक front स और एक अंदर से यह दोन फोटो कीचके यहाँ पर upload करनी है फिर third option में आपको proof of occupancy upload करना यानि कि वो दुकान आपकी खुद की है या अपने rent पे लिए उस चीसका आपको upload करना है proof अगर अपनी है तो यहाँ पर आप अपना property के paper डाल सकते हो या अपने नाम का electricity bill डाल सकते हो और अगर किराय पर है तो आप यहाँ पर rent agreement भी upload कर सकते हो तो documents में अप्लोड कर लिए है अब यहाँ पर नीचे scroll down करते है scroll down करने के बाद यहाँ पर आपको self declaration obligation object undertaking डीवी है अपने यहाँ पर last में save as draft इस वाले option पर क्लिक कर लेना है यह मैं क्लिक करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ कि जब मैं यह form फिल कर रहा था तो यहाँ पर website बहुत slow थी तो जब भी मैं यहाँ पर submit पर क्लिक कर रहा था तो मेरा सारा data जो भी मैंने फिल कर र होगे और आपका time भी बचेगा तो यहाँ पर हमने draft कर लिया है अब यहाँ पर आपको नीचे slide करना है slide right जब आप slide right करोगे उसके बाद आपको actions वाले option पर click करना है इसके बाद यहाँ पर आपको edit form पर click कर देना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो भी आपने form भर है वो सारा खुल जाएगा यहाँ पर आपको अपने site details जो आपने fill करी है नाम वगरा address phone number mail id सब कुछ आपको अच्छे से ध्यान से check कर लेना है तो यहाँ पर आपको एक चीज और करनी है जब आपने documents upload करेते हैं पहले वो आपके यहाँ से automatic हट जाते हैं जो आप draft में save करते हैं application तो आप यहाँ पर अपने documents जो आपने upload करेते हैं वो दुबार upload कर लेना ओके तो हमने upload कर लिए अब नीचे चलते हैं यहाँ पर declaration पर click करके submit पर click कर देंगे तो यहाँ पर website ऐसे कुछ हो सकता है error आजा है तो आप यहाँ पर simply refresh कर लेना ओके तो अब यहाँ पर देखो हमें हमारी fees दिखा दिया हमें कितने fees पे करनी है तो यहाँ पर देखो processing fee यहाँ पर हमसे 1100 रुपे लिए गई है लाइसेंस की fee हमसे यहाँ पर 49,69 रुपे लिए गई है online payment का charge 105 रुपे लिए और net fee जो हमारी बनी है वो बनी है 5,170 रुपे गई तो अब हम यहाँ पर इस fee को pay कर लेते हैं तो pay online इस वाले option पर click करेंगे click करने के बार यहाँ पर काफ़ी सारे gateway आजेगे मैं यहाँ पर refer करूँगा आप SDFC या Access Bank का यूज करना यह लोग extra charges नहीं लेते बाकी gateway आपसे extra charges भी ले लेगे तो मैं यहाँ पर SDFC का यूज कर रहा हूँ यहाँ पर हमारी payment complete हो चुकी है यहाँ पर success लिखके आगया अब यहाँ हमारी mcd यी website ले जाएगी यहाँ पर हमारी payment complete हो चुकी है और यहाँ पर हमें दोखो लिखके भी आगये License issued अब हमें क्या करना है दुबारा यहाँ पर slide right करना है उके स्राइट लाइट करने के बाद एक्षेंस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग पेमिंट रिसेप पर क्लिक करके जो आपने फीज भरी है उसकी स्लिप डाउनलोड कर लेना और यहाँ पे नीचे डाउनलोड GT लाइसेंस पे क्लिक करके अपना लाइसेंस डाउनलोड कर लेना क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका लाइसेंस डाउनलोड हो जाएगा आप इसका PDF सेव करके रख लेना है और इसका प्रिंट आउट भी निकाल के रख सकते हो तो यही था हमारा अच्छ का वीडियो तो देखा आपने कितनी असानी से आप लोग घर बैटे अपना MCD लाइसेस बना सकते हो और अब आपको MCD ओफिस जाने की भी जरूरत नहीं है तो I hope मेरी इस वीडियो ने आप लोग काफी जादा help करी होगी और आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को like करके जरूर जाना और share करना उन लोगों के साथ जिनको इस वीडियो की need है ताकि वो भी इस वीडियो को देखर अपना लाइसेंज बना सके। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूग कर लेना और साथा बैल नोटिफिकेशन को भी ओन कर लेना ताकि आपको मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहा करें। तो मिलते हैं अपने ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थेंक्स फॉर ओट्सिंग गाईज लव यू और